बेखू बिल्कुल थी सबका अलग अलग तरीका होता है गेम खेलने का मैंने बहुत ही सेफ प्ले बोला क्योंकि देखू जो इंसान वहां पे आपको पसंद नहीं है तो आपके पास आप्शिन होता है कि आप उसे नॉमिनेट कर सकते हो उस घर से नॉमिनेशन हर हफ्ते होती है तो यहाँ पर फटे में दो बार होती थी तो मेर्कों को ना मीनेशन से मैं बचती थी,डिकल को लोग होके सिर्णें नाराे करती organizate लोग में अच्छा कर की तभी मिनोचे नहीं करते थी क्या बनाया ह Christmas सबसे पहले तो जितने भी लोग है मैं सबको यह बोलना चाहते हूं कि हम तीनों बिल्कुल भी सबसे पहले बिल्कुल भी सबसे दो जादिया को और उस ताइं पे जब मैं बिक बॉस के घर में थी तो आल्मूस मुझे 35 देज हो चुके थे 35 पैंटिस दिन से अपनी फैमिली से दूर थी पायल से दूर थी अपने बच्चों के कोई खबर नहीं थी तो अचानक से इतने सार लोगों ने जो कोईशन पूट करें हां मैं मानती हूँ कि जो चीजे हुई वो एक मतलब की बोलते हैं कि वो एकस्पेक्टेड नहीं था जो चीजे हुई और बहुत ही अलग चीज है तो बर जो लोगों के कोईशन थे ना वो कहीना कहीना मुझे हर्ट कर रहे थे और मुझ क्या वो ठीक है क्या मेरे बच्चे ठीक है तो बस एक होता है ना कि आप 35 दिन से भरे होए थे और वो उस दिन जो बाते हुई उस बातों से मुझे तोड़ दिया और मैं इमोशनली ब्रेकडाउन हो गई थी पर फिर जब मैं रोई और मैंने अपनी जो दिल की बात से अर्मान वहार बैठे-बैठे अगर पाय अलगोशनली प्रियेट करें कुझी कि वह डिमॉर्स कर रहे हैं तो देखो अभी तक में को फोन नहीं मिला है मैं डिरेक्ट घर से आयू अभी तक मैंने फोन यूस नहीं करा जिस ताइम मैं घर पे थी तो मुझे जो चीज पता चली क्यों है कि थी को मैने घर में ये चीज सुनी नहीं थी ना मैंने देखी ना अपनी आँकों से देखी ना अपने कानों से स Jest की पायल क्या भोल रही है तुए को अर्वान जी को रढभी जी सब को यह लग ता कि हो सकता है कि कोई कोई में मीकोफॉर स्टेट्मेंट दियो या कोई बात बहुत जदा समझो मैं घर के अंदर आफ चालिस दिन दिन से घर में अदर अचानक से कोई ये बात बोलता है पाहल डाइवर्स वाली बात जो बोल रही इन चैपनी शॉकिंग बात थी कि इसकी विज़े से मैं पूरे दो दिन इतना breakdown रही हूँ, इतने emotionally मतलब हर चीज से मैं जूज रही थी उस घर की अंदर तो मुझे कहीना लग रहा था कि मैं अपने दिल को ये चीज समझा रही थी कि क्या पता ये बात सच हो क्या पता ना हो क्योंकि मेरे को यही था मैं बाहर जाओ और मैं बाइल से डिरेक्ट बात करूँ जब मैं घर से बाहर निकली टॉप फाइफ में जब मैं इस रेस से बाहर निकली मैं बाहर निकलते ही स्टेज पे पायल थी और मैंने उससे पूछा तू ठीक है ना उसने बोला हा मैं ठीक हूँ बाकी बात बात की अभी तक मै पुरिण कार्वारा थो यह बार भी और नुट की टो पूरिटार्वारण है किकार्द इसी फाल हम बुल्स की सब्सक्राइब दूरं हो गई है को मैं सब को यही बार बोल है किुग नहीं कर रहे जो बिल्कुल बिसापोर्ट नहीं कर रहे और जो मेरी अर्मान जी की शादी है जब पायल ने रेडी हुई पायल की मर्जी थी तब ही शादी हुई और पायल as a first wife, legal wife अगर वो objection उटाती है तो उस चीज के लिए मतलब कि हमारी जो law वो हमें बोल सकती है और मैं यही बात बोलूँगी कि जो हो गया, please वो हो गया, बार बार एक ही जी मैं इस परसनल चीज के बार में कुछ नहीं बोलना चाहती है परसनल चाहती है और मुझे अपनी नहीं पालिका पर पूरा बरोस है जो भी वो सैसला उनोंने किया है वो बिल्कुल ठीक किया होगा, थाइंटी का जिस एक्टिशन सब्सक्राइब का विग्वास में तीनों आयते हैं जो हमारा रिष्टा है वो आप लोगों को सब्सक्राइब को पता है और मुझे पता है कि वो इतनी इसली नहीं टूटेगा अमें बाहर आगोई हो जो भी चीजें जैसे भी चीजें सारी चीजें कटी बैटके फेस करेंगे प्राइब करें या बित करेंगे प्राइब लाइब आपित करेंगे कर दो करे!